नमस्ते, मैं राहुल स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल में SAIEN EDUCATION measureless learning. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं foreign language के बारे में। यस गाइस, foreign language क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है? क्योंकि अगर आपके सीवी में कहीं पे भी foreign language का अगर आपने जिक्र किया हुआ है तो आपको कंपनी काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रेफरेंस देती है। यस, तो आप बने रहिए इस वीडियो के साथ। हम एक foreign language के बारे में बात करने वाले हैं जिसके अंदर वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सिखा रहा है। यस, वो foreign language का नाम है Japanese language. चलिए बने रहिए। openlearning.com ये एक ऑस्ट्रेलियन कंपनी है। ये बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ को काफ़ी ज़्यादा फ्री कोर्सेज प्रोवाइड करती है। तो ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे एक नोटिफिकेशन लिखा है कि impact of COVID-19 open learning is here to help. मतलब क्या, उन्होंने फ्री ऑफ कोर्सेज यहाँ पे दिए हुए हैं। तो आज के हम इस फ्री कोर्सेज में देखते हैं कि यहाँ पे देखिए, फॉर एग्जांपल अगर आप देखेंगे यहाँ पे mastering your personal and professional growth, ये भी एक फ्री कोर्स दिया हुआ है। अगर आप देखेंगे और बहुत सारे कोर्स यहाँ पे पेड भी है, लेकिन हम फ्री कोर्सेज के बारे में बात कर रहे हैं, जैसे unbreaking news, ethical journalism, free to learn again, ठीक है। फिर बाद में facilitating for success again free to learn, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे करिकुलम हैं जो फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट है लर्न करने के लिए। लेकिन आज हम लोग को जिस करिकुलम के बारे में बात करना है उधर मोर कोर्सेज में आप क्लिक करेंगे, मोर आना है। देखिए फॉर एग्जांपल ऑल कोर्सेज लिखा हुआ है। ऑल कोर्सेज के अंदर हम लोग को देखना है, देखिए इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ये भी एक फ्री कोर्स यहाँ पे अवेलेबल है। जैसे introductory Japanese language, yes guys, तो इसको आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको इसके अंदर फ्री टू लर्न कोर्स है। इसके अंदर कोई आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने जापानीज़ सीखा है तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी बन जाती है आपके कॉरपोरेट लेवल में, क्योंकि Japanese language एक ऐसा है कि जो ज़्यादातर लोगों को नहीं आती, लेकिन कंपनी बहुत सारी ऐसी होती है जिनका अगर ब्रांच वहाँ पे अवेलेबल है तो आपको सबसे पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा। आप कौन से भी फील्ड से क्यों ना बिलोंग करते हो, आप IT field से हो, आप साइंस फील्ड से हो, आप कॉमर्स फील्ड से हो, आप मैनेजमेंट फील्ड से हो, कोई भी फील्ड से हो, लेकिन एक foreign language आना बहुत ज़रूरी है। आपके सीवी में भी काफ़ी ज़्यादा उसका अटेंशन ग्रैब करता है कोई भी कंपनी, ठीक है। फिर जैसे अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे देखिए how to learn, पूरा यहाँ पे कोर्स की डिटेल दिए हुए आप पढ़ लेना। इसके अंदर इंट्रोडक्टरी Japanese language लेवल 1, जैसे यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है मॉड्यूल 1 में क्या सिखाएंगे, मॉड्यूल 2 में, मॉड्यूल 3, मॉड्यूल 4, तो पूरा 10 मॉड्यूल्स में वो क्या क्या सिखाने वाले हैं क्लियरली यहाँ पे दिखा हुआ है, ठीक है। आपको इसके अंदर जो भी चीज़ें होने वाली है सब वीडियो सपोर्टेड होने वाली है, प्लस इनका रिटर्न सपोर्टेड होने वाला है। फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं जो स्टार्ट ड्यूरेशन है वो स्टार्ट एनी टाइम लिखा है, ड्यूरेशन फ्लेक्सिबल लिखा है, कॉस्ट फ्री है, ठीक है। तो मेरे को लगता है कि आपको इसका बहुत ज़्यादा एडवांटेज उठाना चाहिए, ठीक है। इसके अंदर सारा कोर्स की डिटेल लिखा हुआ है, ज्वाइन now का ऑप्शन लिखा है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर who is in this course, इसके अंदर देख सकते हैं कितने सारे एनरोलमेंट्स हुए हैं, ठीक है। इसके अंदर FAQs लिखे हुए हैं, आप FAQs पढ़ लीजिए कि आपको किस तरीके से यहाँ पे ज्वाइन करना है, ठीक है। इसके अलावा भी और भी कुछ कोर्सेस है, जैसे Japanese language के अलावा भी यहाँ पे और भी कोर्सेस है जो मैं आपको बस एक व्यू दे देना चाहता हूँ यहाँ पे। जैसे फॉर एग्जांपल इंट्रोडक्शन टू एंटरप्रेन्योरशिप हो गया, ये भी फ्री टू लर्न है, ठीक है। फिर बाद में और भी जैसे for example social media and learning, ये भी आपको फ्री लर्निंग कोर्स है, ठीक है। Design a world class course, ये भी आपको फ्री है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस ऐसे हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप उसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं, ठीक है, आपके खुद के एरिया ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से।